गनोरिया फैलता है अन्प्रोटेक्टेड इंटरकोस से यदि हमारे मल्टिपल सेक्शुल पार्टनर्स है उनकी वज़े से या हमें कोई पहले से सेक्शुली ट्रांस्मिट्ट डिजीज है तो हम गनोरिया जल्दी कॉन्ट्राक्ट कर सकते हैं हम किसी का sex toy या vibrators use कर रहे हैं जो हमने wash नहीं किया या condom use नहीं किया या फिर एक गर्ब बती मा अपने बच्चे में भी gonorrhea पहला सकती है अगर वो gonorrhea से शिकार है delivery के दौरान मा से बच्चे में gonorrhea जा सकता है जो कि 28 दिन के अंदर बच्चे में आंक में सूजन, लाली, डिस्चार्ज जिसको कि हम ophthalmia neonatorum कहते हैं उसकी तरीके से present कर सकता है ये 20-30% केसे में हो सकता है अगर मा को gonorrhea है या फिर मा के gonorrhea होने के कारण समय से पहले मा को दर्दे आ सकती है और बच्चा समय से पहले भी हो सकता है